बिहार के पूर्व कैबिनेट मंत्री tejpratap yadav की हालत इन दिनों कुछ गंभीर दिखाई दे रही है। आपको बता दें कि tejpratap yadav को पिछले दिनों सीने में दर्द के चलते अचानक अस्पताल में भर्ती करवाना पड़ा था। पटना के कंकड़बाग स्थित एक निजी अस्पताल में उनका वर्तमान में इलाज चल रहा है। आपको बता दें कि tejpratap yadav बिहार कैबिनेट में पूर्व पर्यावरण और स्वास्थ्य मंत्री रह चुके हैं। tejpratap yadav लालू परिवार के बड़े बेटे हैं। पिछले दिनों जिस तरीके से हाई ब्लड प्रेशर के चलते उन्हें अचानक सीने में दर्द होता है, उसके बाद लालू परिवार में सन्नाटे का माहौल छा जाता है। इस बीच आपको बता दें कि tejpratap yadav की पत्नी ऐश्वर्या मंदिर में पूजा अर्चना करती हुई नजर आती हैं। पत्नी ऐश्वर्या जिस तरीके से लगातार tejpratap yadav के उत्तम स्वास्थ्य की कामना करती नजर आ रही हैं, उसके मद्देनजर अब tejpratap yadav की स्वास्थ्य स्थिति सामान्य बताई जा रही है। डॉक्टरों की एक टीम उनके स्वास्थ्य स्थिति की लगातार जांच कर रही है। आपको बता दें कि मिली खबरों के मुताबिक tejpratap yadav को सीने में तेज दर्द हाई ब्लड प्रेशर के कारण हुआ था और ऐसे में उनको आनन फानन में अस्पताल में भर्ती करवाया गया था। tejpratap yadav वर्तमान में अपनी पत्नी ऐश्वर्या से तलाक के मामले में जूझ रहे हैं। ऐश्वर्या राय के साथ हुई उनकी शादी इस वक्त दोनों अलग-अलग रह रहे हैं। पिछले दिनों पटना की एक अदालत ने आदेश जारी करते हुए कहा कि ऐश्वर्या को तमाम वो सुविधाएं दी जानी चाहिए जो कि राबड़ी देवी को दी जा रही हैं। इस बीच जब ऐश्वर्या को tejpratap yadav की खराब स्वास्थ्य स्थिति का पता चलता है, वह मंदिर में उसकी दुआ मांगने के लिए जाती हैं और वहां पर tejpratap yadav के उत्तम स्वास्थ्य की कामना करती नजर आती हैं। आपको बता दें कि tejashwi yadav और tejpratap yadav lalu yadav के बेटे हैं। बिहार में वर्तमान में विपक्ष में मौजूद हैं और इससे पहले Nitish Kumar के साथ कैबिनेट में मंत्री भी रह चुके हैं। tejpratap yadav 2015 में जिस तरीके से स्वास्थ्य मंत्री बने थे, उसके बाद पिछले वक्त जब Nitish Kumar ने आरजेडी के साथ स्वा-, सरकार बनाने का फैसला किया था, उस दौरान tejpratap yadav को वन पर्यावरण मंत्री बनाया गया था। ऐसे में अब लालू परिवार को उम्मीद है कि जल्द ही tejpratap yadav स्वस्थ होकर के वापस लौट आएं। फिलहाल इस खबर में इतना ही।